दोस्तों आज विशाक मास की वरूथनी एकादशी का वरत रखा जाएगा आईए जानते हैं इस वरूथनी एकादशी के महत्यों के बारे में तो युधिस्टर ने पूछा हे वासुदेव, हे किष्ण वेशाक मास के किष्ण पक्ष में किस नाम की एकादशी होती है कर पाँ उसकी महिमा बताईए तो भगानशी किष्ण बोले राजन वेशाक गुजरात और मारास्ट के अनुसार चेत्र तो वेशाक क्रश्ण पक्ष के एकादशी जो है वो वरुथनी नाम से प्रसिद है यह इस लोक और परलोक में भी सोभग्य प्रदान करने वाली है वरुथनी एकादशी के वरत करने से सदा सुख की प्राप्ती और पाप की हानी होती है वरूथनी एकादशी के वरत के महतु से ही मानदाता और धुंदु कुमार आदी अनेक जो राजा हैं वो स्वर्गलोग को प्राप्थ हुए जो फल दस हजार वर्षों तक तपस्या करने के बाद मनुश्य को प्राप्थ होता है वही फल आज वरूथनी एकादशी का यदि कोई वरत रख ले उस मात्र से उसको फल पाप्थ हो जाता है तो हे नप्षिस घोडों के दान से हाती का दान सेस्ट है और भूमी का दान उससे भी बड़ा दान है और भूमी दान से भी अधिक मेतु जो है वो तिलों का दान है तिल दान से भी बढ़कर जो है वो स्वन का दान है और स्वन दान से भी बढ़कर अन का दान है क्योंकि देवता, पितर और मनुश्य को अन से त्रप्ती होती है विद्वान पूरुशों ने तो कन्यादान को भी इस दान के समान बताये गया है कन्यादान के तुले ही गव माता का दान है साक्षात भगवान का कथन है इन सब दानों से भी बड़ा जो दान है वो विद्ध्या का दान है मनुष्य वरुथनी एक आदशी का वरत करके विध्यादान का भी फलप्राप्त कर लेता है ध्यान रखे जो लोग पाप से मोहित होकर अपनी जाई कन्या के धन से जीविका चलाते हैं बेटी की कमाई से जिनका घर पलता हो खुद बैठे रहेंगे और घर की जो कन्या है वो कमाने जाती है उसकी नोकरी से जो पैसा आता है उससे उनका घर चलता है वो पुण्ये का श्रे होने तक यातना मैं नरक में जाते है हते कोशिश करके अपनी कन्या के धन से कभी भी घर मत चलाईए उस कन्या के जो धन है उसको बचा के रखे उससे कभी भी अपने काम में मत लीजी जो अपनी शक्ती के अनुसार कन्या को आभूशनों से विभूशित करके पवित्र भाव से कन्या का दान करता है उसके पुन्यों की संख्या बताने में चितरगुप्त भी ऐसा मत्त है तो वरुथनी एकादशी का वरत करके भी मनुश्य उसी के समानफल को प्राप्त कर सकता है तो राजन रात को जागरन करके जो भगवान मदुसुधन का पूजन करते हैं वे सब पापों से मुक्त होकर परमगती को प्राप्त करते हैं अतर जो पाप भीरू मनुश्य हैं उनको प्रूव प्रत्न करके इस एकादशी का वरत अवश्य करना चाहिए यमराज से डढने वाला मनुश्य अवश्य ही वरुथनी एकादशी का वरत करें इसके पड़ने और सुनने से सहस्त गोदान का फल मिलता है और मनुश्य सब पापों से मुक्त होकर अंत में विश्णू लोक में प्रतिस्टित होता है इसलिए आज वरुथनी एकादशी का वरत आप सभी कीजिएगा और साथ में भगवान विश्णू की पूजा और जल दानाज अवश्य कीजिएगा गव से वाज अवश्य कीजिएगा आपके सभी संकट दूर होंगे आपके सभी मनो कामनाएं पूर्ण होंगे जैशी हरी